क्या लाइट जल रही है यार गाइस, मतलब इतना ऑसम यार। ये पहिए देखो यार, इसके अलावा भी चलिए पुलिस वालों की डिच्चिक डिच्चिक डीजे राजे डीजे राजे, बवाल हो गया भाई चुलबुल का बच्चा यार। ये देखो क्या लग रहा भाई अंदर।
आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं दुबई की Police Car से लेकर के एवेंजर्स के Rc Car सेट तक, साथ ही में भाई स्पाइडरमैन का जंबो पेंसिल बॉक्स और आरसी डोरेमोन यानी कि रिमोट कंट्रोल वाला हेलीकॉप्टर डोरेमोन का और भी बहुत अल्टीमेट कलेक्शन है। और भाई साहब एक ऐसा Geometry Box जिसके साथ आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। तो भाई चलो ज्यादा देरी ना करते हुए मैं आपको सबसे पहले दिखाने वाला हूं भाई हमारी खेलने वाली Geometry Box जिसके अंदर बास्केट बॉल बना हुआ है और इस बास्केट के अंदर जो है आपको ये बॉल डालनी होती है। ये देख रहे हो, मतलब उसको इस तरीके से खेलना है और ये पंखुड़ियां दे रखी हैं इसके अंदर, ये इस तरीके से आपस में इसमें घूमने लगती हैं। तो भाई अगर आपको लगता है कि आपको ये खेलनी आती है बहुत अच्छे तरीके से और आप इसके अंदर गोल कर सकते हो, देखो मैंने आपको एक डाल के दिखाता हूँ। ये देखो इसके अंदर जो है भाई साहब मैंने दो गोल कर दिए, एक पीला वाला और एक लाल वाला। अगर आप लोग लगता है कि आप लोग जो है मेरे से भी अच्छे तरीके से इसको कर सकते हो, भाई साहब इस Geometry Box का नाम है वाइंड पिनबॉल गेम, क्योंकि इस गेम को बोलते हैं पिनबॉल गेम, जो कि एक बास्केटबॉल की तरह दिखती है जो इन पंखड़ियों की मदद से टकराती है और बाद में जो आपको इधर की तरफ से वापस आना होता है बॉल को लेकर इसमें डालनी होती है। तो भाई जो भी ये बंदा पहले काम कर लेता वो कहलाता विजेता। अगर आप लोगों को लगता है कि आप मेरे से पहले कर सकते हो तो भाई कमेंट बॉक्स में जो है ना अपना नाम के आगे लिख देना वाह, और उसके आगे चैलेंज एक्सेप्टेड लिख देना ताकि मैं इसको आपको गिव अवे कर सकूं। और ये जो है ना एक पासवर्ड वाली ज्योमेट्री, यानी कि आपके अलावा ये और कोई नहीं खोल पाएगा और इसका पासवर्ड है वन नाइन। तो भाई मैं चलो आपको इसको खोल के दिखाता हूं। उससे पहले अगर अभी तक आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल की सब्सक्राइब, बाजू में दिखे बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली जितनी भी हमारी लेटेस्ट वीडियो है आप लोग सबसे पहले देख पाएं। तो भाई देर किस बात की, फटाफट से जो है वीडियो को लाइक कीजिए। तो यार अब मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं, ये देखो इसको करा वन और ये करा नो, यानी कि भाई साहब इसको जो है हमें वन नाइन को ऊपर करना है और ये लॉक कोड खुल जाएगा और ये Geometry Box खुल जाएगी। और ये देखो भाई साहब मतलब इतना तगड़ा यार, ये मैं क्या बताऊं, ये लर्निंग के लिए भी बहुत ही ज्यादा कमाल है। जैसे मेरा जो छोटा भाई है उसको देख करके ना पता है, ये इन डिजाइन को देख के ही बता देगा कि ये एरोप्लेन है, ये एम्बुलेंस है, ये बोट है, ये बस है। तो इस तरीके से जो है ना बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होती है। साथ ही में इसके अंदर इतना तगड़ा स्पेस मिलता है। ये देखो जैसे आप ये ट्रे को हटाओगे इसके अंदर आप अपने पेन, पेंसिल, शॉर्पनर, कंपास, मतलब आपका प्रकार वगैरह जो है ना हर चीज इसके अंदर बड़े आराम से आ सकती है। मतलब कि भाई साहब इसके अंदर आपका जितना भी पेंसिल बॉक्स का सामान है ना सबका सब आ सकता है। और वापस से आप जो है ना इसको लॉक कर सकते हो, देखो, और बहुत तगड़ा साउंड आता है। और वापस से आप इसको नीचे कर देना और ये लॉक हो गई। अब इसको आपके अलावा कोई नहीं खोल पाएगा। ये देखो तो अब ये नहीं खुल रही है। भाई साहब ये पिन बॉल वाली जो गेम वाली Geometry Box है मुझे बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगी, सचमुच में बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है और कुछ नया कॉन्सेप्ट है। तो भाई अगर आप लोगों को भी पसंद आया तो मुझे जरूर बताना, वीडियो को लाइक करना और जो है मैंने आपको बताया कि आपको क्या करना है ताकि मैं इसको आपको गिव अवे कर सकूं। अब इसके बाद मैं आपको दिखाने वाला हूं हमारी एक व्हाइट बोर्ड वाली Geometry Box जो बहुत ही तगड़ी है भाई साहब। और ये पता है यूनिकॉर्न वालों की है और ये एक ट्रैवलिंग वाली बस है। ये देखो कितनी प्यारी लग रही है जो कि आपकी तरफ चलती हुई आ रही है, है ना। इस ट्रांसपेरेंट ग्लास के अंदर पता है हमें सब कुछ आर पार दिख रहा है, वो भी बड़े आसानी से। जैसे कि भाई मैं पता है इसके अंदर स्केल दिख रहा है, शार्पनर दिख रहा है, रबड़ दिख रही है, पेंसिल दिख रही है और एक मार्कर भी दिख रहा है जिसके अंदर डस्टर लगा हुआ है। और ये देखो भाई इसका टायर देखो कितने प्यारे व्हील बना रखे हैं। ये रहा हमारा यूनिकॉर्न जो कितना प्यारा लग रहा है, इंद्रधनुष के अंदर सवार हो रहा है भाई, बहुत ही ज्यादा गजब के। और ये पता है यहाँ से खुलती है इस तरीके से, ये बड़े प्यार से खुल जाती है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और अभी मैं आपको इसका व्हाइट बोर्ड भी दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर जो है आप अपने पेन, पेंसिल, शॉर्पनर वगैरह रख सकते हो और इसके अंदर आप अपने भाई बहुत सारे स्केच पेन रख सकते हो, कलर पेन जो है इसके अंदर आपके बहुत सारे आ जाएंगे, बहुत तगड़ा स्पेस है भाई इसके अंदर। और अगर भाई साहब आपको भी ये ज्योमेट्री पसंद आया ना तब मेरे को आप बताना। ये देखो सबसे पहले इसका पेंसिल का डिजाइन देखो, ये देखो भाई कितना सारा इस पर यूनिकॉर्न छपा हुआ है। और ये देखो नीला यूनिकॉर्न भी है, पिंक वाला यूनिकॉर्न भी है, मतलब कलरफुल है भाई पूरी की पूरी पेंसिल, बहुत ही ज्यादा अच्छी है। मैं तो इसे अपने कलेक्शन में रखना चाहूंगा यूज करने की जगह। और भाई ये देख रहे हो इसके अंदर एक शार्पनर मिलता है जो कि बिल्कुल यूनिकॉर्न के थीम पे है, और एक यूनिकॉर्न वाली इरेजर मिलती है जिसपे कि यूनिकॉर्न खुद बना हुआ है जो कि बहुत ही ज्यादा प्यारा लग रहा है। लिटिल सा यूनिकॉर्न है, यानी कि छोटा सा यूनिकॉर्न जो बहुत ही प्यारा लग रहा है। और यार एक मिलता है हमें ये यूनिकॉर्न वाला स्केल जिसमें हमारा भाई ब्लू वाला भी है, रंग बिरंगा भी है। और ये देखो ये भाई बहुत ही यूनिक लगता है मुझे हर बार, क्योंकि इसके कैप से जो है ना सींग बाहर आ रहा है, मतलब कि इसकी कैप में भी एक इसका सींग लगा हुआ है जो बहुत प्यारा है। और ये पंद्रह सेंटीमीटर वाला स्केल है, यानी पंद्रह सेंटीमीटर वाला फुट्टा है। और ये भाई ये भी पिंक में ही है, तो मतलब आप देख रहे हो। और ये जो ट्रे है ना ये भी निकल जाती है आराम से, क्योंकि ये जो है ना ये प्लास्टिक वाली पन्नी की जो है ट्रे ढकी हुई है। अब ये देख रहे हो आप, मतलब एक से लेकर नौ तक पढ़े लिखे हो आप, अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो और आप गलती से भूल जाओ तो आप यहाँ से देख सकते हो सत्तू सत्तू उनचास, यानी कि सेवन सेवन सा फोर्टी नाइन। तो आप यहाँ से देखकर अपना आसानी से भाई कोई भी क्वेश्चन जो है सॉल्व कर सकते हो और आप वापस से इस ट्रे को जो है इसी के अंदर लगा सकते हो। तो अब जो है भाई मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस व्हाइट बोर्ड का कमाल। तो भाई व्हाइट बोर्ड जो है ना आप देखने के लिए तैयार हो जाओ। तो सबसे पहले मैं इन सामान को इसी की जगह पर रख देता हूँ। ये देखो भाई इसमें से निकाल लिया हमने अपना मार्कर, और इस मार्कर को जो है ना आप इस कैप के होल्डर में भी लगा सकते हो। मैंने इधर लिख दिया यूनिकॉर्न, है ना। मतलब अगर आपकी मैडम कुछ पढ़ा रही है, आपको लग रहा है कि वो इंपॉर्टेंट है तो लिख लेना चाहिए। जैसे कि आपकी मैडम ने बताया कि दो दूनी चार होता है, तो यानी कि टू टू ज़ा फोर होता है, तो आपको ये नोट कर लेना है ताकि जो है आप घर पर जाकर के आराम से अपने होमवर्क में इसको उतार सको। और उसके बाद इसको जो है डस्टर की मदद से आप मिटो भी सकते हो अगर मिटोना चाहो। ये देखो है ना, मतलब कितना कमाल का <laughs> मस्त सचमुच में यार बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। तो आपको जो है ना क्लासरूम में जब आपकी मैडम पढ़ा रही होंगी तो आप भी अपने व्हाइट बोर्ड पे इसको इस्तेमाल कर सकते हो यार बड़ी ईजीली, और आप इस पर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से। तो भाई ये वाला जो इसका फंक्शन है, यानी कि इसके अंदर जो ये फीचर दे रखा है, ये मुझे बहुत ही ज्यादा गजब लगा। और भाई कतई जहर भाई साहब, मतलब बवाल चीज है भाई सचमुच में, और बहुत ही तगड़ा पेंसिल केस है ये। तो यानी कि ये जो पेंसिल बॉक्स है जिसको Geometry Box भी कहते हैं, तो ये मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। अगर भाई साहब ये वाली बस वाली Geometry Box आपको अच्छी लगी हो तो आप अपने नाम के आगे अमेजिंग लिखना और उसके आगे लिख देना भाई साहब यूनिकॉर्न Geometry Box, ताकि मैं जो आपको इसको गिव अवे कर सकूं। अपना एड्रेस जरूर लिखना। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। और अब मैं आपको दिखाने वाला हूं भाई साहब डोरेमोन वाली Watch, जो कि बहुत ही ज्यादा सेक्सी है। ये देखो यार, सबसे पहले ना मैं आपको इसको ना पहन के दिखाता हूँ। इसको कुछ इस तरीके से आपको पहनना है। तो भाई ये देख रहे हो, मतलब जैसे ब्लू कलर देखता हूँ ना मुझे फटाफट से डोरेमोन की याद आ जाती है। और अब ये देखो ऐसे जैसे आप दबाओगे भाई इसके अंदर टाइम का टाइम आने लग जाता है, है ना, मतलब कितना कूल लग रहा है। तो बहुत ही ज्यादा सुपर बैंड है भाई ये, और ये हाथ में भी ना बहुत कूल लगता है। और बैंड के साथ साथ मैं डोरेमोन की Watch भी लाया हूँ जो कि प्रोजेक्टर Watch है, बहुत ज्यादा कमाल की, तो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। तो चलो भाई इसको इसकी जगह पर मैं रख देता हूँ। तो भाई अब बारी आती है प्रोजेक्टर Watch की, तो मैं आपको जो है प्रोजेक्टर Watch दिखाता हूँ। ये हमारे डोरेमोन की तरफ से आने वाली प्रोजेक्टर Watch, और ये देख रहे हो मतलब सचमुच में यार बहुत ज्यादा कमाल की है। अगर मैं आपको इसको अपने हाथ पे बांध के दिखाऊं ना तो ये देखो मतलब सचमुच में कितनी ज्यादा कूल लग रही है। और यार ये डोरेमोन सच में यार इसका फेस मुझे बहुत प्यारा लगता है, क्योंकि ये सच में यार बहुत कूल है यार ये बंदा, मतलब मैं क्या ही बताऊं। और इसकी बेल्ट देखो, इसकी बेल्ट पे भी कितना ज्यादा इसका डिजाइन दे रखा है, बहुत ही बढ़िया। और आप ना किसी को शो भी कर सकते हो कि हाँ भाई मैं ना डोरेमोन का फैन हूँ। ये देखो फ्रेंडशिप बैंड की तरह भी ये काम करेगा और एक ये बैंड भी बन जाता है। देखो डोरेमोन का असली वाला बैंड भी हो गया और डोरेमोन का जो है फैन बैंड भी हो गया, जिसको फ्रेंडशिप बैंड भी कह सकते हैं। तो है ना कितना कमाल का। अब भाई मैं आपको इस घड़ी का फीचर दिखाता हूँ जो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है, बहुत ज्यादा कमाल का है। तो भाई ये देखो, सबसे पहले भाई हम लाइट्स ऑफ करते हैं। तो ये देखो यार कितना कूल लग रहा है भाई साहब, ऐसा लग रहा है कि मतलब कि ना हम स्विमिंग पूल के अंदर हैं और ऊपर से कोई रोशनी आ रही है, एकदम इतनी प्यारी लाइट लग रही है। और यार यही वाली लाइट सेम लोग पता अपने घर में भी लगाते हैं, देखो कितना कूल लग रहा है सही में भाई साहब। डोरेमोन जो है बहुत ही ज्यादा वाव लग रहा है यार, क्या लग रही है ये लाइट, ऑसम भाई साहब। अब देखो इसका प्रोजेक्टर, ओ ये हमारा डोरेमोन कितना प्यारा लग रहा है यार ये। और ये देखो भाई साहब चांद के ऊपर बैठ के एकदम मजे कर रहा है हमारा डोरेमोन, वो कितना ज्यादा एचडी लग रहा है। और ये पता हाथ पर भी दिखता है इस तरीके से, लेकिन भाई ये इसके ऊपर ना बहुत ही ज्यादा एचडी दिखता है। ये देखो इसमें सुनियो, जियान, सुजुका, नोबिता, डोरेमोन हर एक कोई बड़े ही आराम से दिख सकता है आपको। तो इसके अंदर टोटल जो है ना इसी तरीके से हमें पता है चौबीस अलग अलग तरीके की फोटो मिलती है जो बहुत ही ज़्यादा एचडी होती हैं और जिन्हें देख के बहुत ही ज़्यादा मजा आता है यार। <laughs> मतलब ये सचमुच में वाह यार, ये तो बड़ा ही गजब हो गया। ये देख रहे हो मतलब कितना गजब के लग रहे हैं, देखो कैसे घूम रहे हैं भाई साहब, फुल मस्ती कर रहे हैं। तो चलो आओ यार लाइट्स ऑन कर लेते हैं। मतलब भाई रे कतई वाह यार, सचमुच में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। तो भाई मुझे तो सच में बहुत ही अच्छी लगी। और यार इसका पता है लुक भी बहुत अच्छा आता है कलाई पे, अगर आपका भाई देखेगा तो भाई साहब ना आपका भाई तो छोटा वाला छीनने लग जाएगा आपसे, क्योंकि बहुत कूल Watch है ये। और भाई ये बैंड भी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आपको ये बैंड और ये Watch दोनों ही अच्छे लगे हों तो आप जो है ना अपने नाम के आगे अमेजिंग या वाव लिखना और उसके आगे जो है भाई डोरेमोन Watch या फिर डोरेमोन बैंड लिखना। और अगर दोनों पसंद आए तो आप दोनों लिख देना ताकि मैं जो आपको इनको गिव अवे कर सकूं। अब रखते हैं इनको इनकी जगह पर। दुबई वाली Police Car की जो कि यार ये देखो भाई कितनी सेक्सी लग रही है यार, ये सचमुच में बहुत अमेजिंग है। और इसका पता सबसे अच्छा क्या फीचर है कि इसके ना दोनों दरवाजे खुल जाते हैं और उतना ही नहीं इसके अंदर ना एलईडी लाइट्स जलती हैं बहुत रंग बिरंगी। और भाई इसके अलॉय व्हील है ना, इनके अंदर भी लाइटें जलती हैं, बहुत ज्यादा जगमगाती है। और ये दुबई की Police Car है और ये पीछे देख रहे हो नंबर नाइन वन वन, मतलब इतना भाई साहब वीआईपी नंबर। और ये भी पता है एक व्हील है जिसके दम पे ना स्टंट करते हैं, क्योंकि ना ये जो है ना ये वाला इसका हिस्सा ये खड़ा हो जाता है जिसके दम पे तीन सौ साठ डिग्री स्पिन मारती है और बहुत तगड़े तरीके से नाचती है। तो भाई सबसे पहले तो ना इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर भाई हमेशा तीन बैटरी डलती है जो कि डबल ए बैटरी होती है। ये देखो इसके अंदर इस तरीके से जो है आपको तीन डबल ए बैटरी लगा देनी है और इसके बाद जो आपको इसको कस के ऑन कर देना है।
और ये ऑन करने के बाद ये देखो भाई मैंने क्या कहा था, मतलब ये देख रहे हो इसके दरवाजे कितने प्यारे लग रहे हैं खुलते हुए, है कि नहीं? सचमुच में बहुत ही ज़्यादा इसका कूल लुक है। और ये ऑटोमेटिक इसके डोर क्लोज हो जाते हैं और इसके अंदर रंग बिरंगी लाइट्स जलती हैं जो कि बहुत ज़्यादा सेक्सी बनाती है इसको। ये देखो हरी लाइट जल रही है इसके अंदर, नीली लाइट जल रही है और भाई ये नीचे से घूमती है। तो यार मैं जो है ना जैसे इसके अभी दरवाजे बंद हो जाएंगे मैं इसको बंद कर दूंगा और मैं आपको एक लाइव डेमो दिखाऊंगा। तो भाई इसको भाई सबसे पहले बंद कर लेते हैं। ये जो है अब अच्छे तरीके से बंद हो चुकी है। तो अब मैं ना आपको इसका एक लाइव डेमो देता हूं, तो आ जाओ मेरे साथ यार, फर्श पे चलाते हैं।
यार आप लोगों को तो पता ही है भाई दुबई में जो है ना कुछ भी चीजें आम नहीं होती है। तो भाई साहब वहां पर जो है ना पुलिस वालों को भी देख रहे हो, मतलब फरारी कार दे रखी हो ये। ओ भाई साहब अब ये स्टंट करने वाले 360 डिग्री घूम जाएगी। ओ भाई रे 360 स्पिन, ओ my God wow क्या लाइट जल रही है यार गाइस, मतलब इतना ऑसम यार। ये पहिए देखो यार इसके अलॉय व्हील्स भाई, ग्रीन लाइट और नियॉन कलर की लाइट जल रही है और ब्लू लाइट जल रही है और अंदर तो भाई पार्टी चल रही है पुलिस वालों की। चिकड़ी चिकड़ी जे राजे डीजे राजे रिंकी आके पापा रिंकी आके पापा। भाई साहब कतई गजब भाई रे, बवाल हो गया भाई चुलबुल का बच्चा यार। ये देखो क्या लग रहा भाई, अंदर जो है ना इन्होंने दो कैदी बैठा लिए भाई, चोरी करी है उन्होंने।
अमेजिंग, ओ भाई रे कतई ऑसम, बाप रे बवाल मचा दिया भाई रे, कतई इसने धुआं उठा दिया। बहुत ज्यादा गजब की थी, बहुत ही ज्यादा मजा आया। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो काफी कम Rc Cars में देखने को मिलती है वो ये कि भाई ये भाई सचमुच में एक तो भाई स्टंट कर रही थी, ऊपर से ये वाला जो व्हील है ना ये आपको हर किसी गाड़ी में देखने के लिए नहीं मिलता। और ऊपर से भाई ये जो अलॉय व्हील बना रखे हैं, इसके टायर्स बना रखे हैं, इसकी एक तो एक ग्रिप देखो यार, इसकी ग्रिप कितनी सेक्सी है, है कि नहीं? और ऊपर से ना इसके टायर्स में यार जो ये लाइट जल रही थी ना एलईडी लाइट, भाई सच में बहुत ज़्यादा कमाल की थी, मतलब सचमुच में। और इसके अंदर एक सायरन का जो साउंड आ रहा था पुलिस वाला, वो भी बहुत औसम था। तो ये मुझे स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद आई। अगर यार आपको भी पसंद आई हो तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर करना और यार कमेंट करके ना जरूर लिखना कि ये आपको कितनी अच्छी लगी, ताकि मैं आपको इसको गिव अवे कर सकूं। तो एड्रेस भी ज़रा मेंशन कर देना। तो अब इसको रखते हैं इसकी जगह पर। और अब मैं आपको दिखाने वाला हूं भाई साहब हमारा एवेंजर्स का कलेक्शन, जिसमें की है भाई साहब कार। तो भाई मैं आपको जो है ना एवेंजर्स का कार का कलेक्शन दिखाने वाला हूं, एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रा की तरफ से, जिसपे कि ब्लैक विडो बनी हुई है, आयरन मैन बना हुआ है और थॉर भी बना हुआ है। भाई साहब कितना गजब का लग रहा है। और यहीं से देखो रहे हो, मतलब मुझे गाड़ियां ना यहीं से दिख रही हैं। अभी मैं आपसे पूछने वाला भी हूँ कि आपकी इसमें से कौन सी फेवरेट लगी। ओ भाई साहब क्या बात है, मतलब स्पाइडरमैन भी है, हॉकाई भी है, लेकिन आपने एक चीज इसके अंदर नोटिस करी भाई साहब, ये देखो हमारा ह्यू जैकमैन, जिसको भाई एक्स मैन के नाम से भी जानते हैं दुनिया, ये भाई मेरा सचमुच में ऑल टाइम फेवरेट हीरो रहा है मेरा, मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आपने भी एक्समैन देखे तो कमेंट में लिख के जरूर बताना भाई, और लाइक जरूर करना जिस जिसने भी एक्समैन देख रखी है। तो अब भाई बारी आती है इसको ओपन करने की। तो चलो यार इसको भाई ओपन कर लेते हैं और इसको अच्छे से अनबॉक्स करने के बाद मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि इसके अंदर हमें कितनी कार मिलने वाली है।
तो ये आ गई है हमारी सारी की सारी सुपर हीरोज की कार। और ये कार्स देख रहे हो, मतलब कि इसके अंदर भाई हमें दो दो दो, यानी कि इसके अंदर टोटल हमारी छह कार्स निकलती है। तो मैं आपको भाई एक एक करके इसके अंदर सारी दिखाने वाला हूँ। ओ भाई साहब, ये एक डाई कास्ट कार है, यानी कि ये मेटल की कार है जो बहुत ही अच्छे तरीके से बना रखी है। और ये पता है आयरन मैन की कार है। तो मैं आपको ना इनमें से एक एक करके निकाल के दिखाता रहूंगा। तो इसको भी जरा साइड में रख देते हैं। यार इसके ऊपर पूरा का पूरा टोनी स्टार्क का फेस बना रखा है, जो कि पूरा लुक बना रखा है। और पेंट देखो, बॉडी का पेंट सच में यार बहुत ज्यादा एचडी कर रखा है। ओ हो हो, पीछे भाई एग्जॉस्ट दे रखे हैं जो कि एकदम दो बुलेट की तरह लग रहे हैं भाई, कितने खतरनाक एग्जॉस्ट दे रखे हैं। और ये अलॉय व्हील देखो यार, मतलब कितनी चमक है इनमें, कितने प्यारे लग रहे हैं अलॉय व्हील, सच में बहुत ही ज्यादा कमाल के, यानी कि काफी इसके अंदर स्पीड होने वाली है भाई, बहुत तगड़ी। उसके बाद भाई इसमें से मैं निकालने वाला हूँ ये ब्लू वाली कार। और ये भाई ये देखना पड़ेगा कि ब्लू वाली कौन सी है यार, ये मेरे को तो पता नहीं है, अगर आप लोगों को पता हो तो आप जरूर बताना। और उसके बाद भाई मैं आपको दिखाऊंगा ये कैप्टन अमेरिका वाली। तो भाई ये जो ब्लू वाली कार है यार, ये मेरे को समझ में नहीं आई ये कौन से सुपर हीरो की कार है, क्योंकि ये मैंने कभी देखी नहीं है। लेकिन हाँ यार ये देखने में बहुत ज़्यादा कूल लग रही है, क्योंकि सचमुच में यार इसका जो कलर है ना ब्लू और येलो, यानी कि नीला पीला, और ये बीच में जो लाल कलर का इन्होंने गिलास दे रखा है, कसम से बहुत ज़्यादा अच्छी दी है। तो सच में यार ये बहुत ही वाव है यार, ये कसम से क्या बवाल चीज़ है यार, एकदम सुपर हीरो की स्पेशल कार लग रही है ये। और उसके बाद ये देखो भाई, ये तो भाई साहब हर कोई जानता है, ये है कैप्टन अमेरिका की। और ये देखो स्पेशली एवेंजर का लोगो दे रखा पीछे, क्या बात है मतलब यार। और ये व्हील कितने जच रहे हैं इस वाली कार पे, सचमुच में भाई ये जो है ना अलॉय व्हील मुझे बहुत ज्यादा प्यारे लगे यार, इनमें बात है यार, कुछ तो बात है भाई इसके अंदर। और ये लाल कलर के जो इन्होंने ट्रांसपेरेंट ग्लास दे रखे हैं, ये बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। देखो आगे शील्ड दे रखी है, और ये कैप्टन अमेरिका का ना एक फेस की तरह इन्होंने बना रखा है लुक इसके शीशे का भी। तो ये चीज जो है ना, ये जो डिटेल दी है मुझे बहुत प्यारी लगी। और ये ओ माय गॉड, तो भाई मैं तुम लोगों को एक चीज बता दूं, पता है अगर तुम लोगों ने फास्ट एंड फ्यूरियस देखी है तो जिस किसी ने भी ये वाली कार देखे ना, ये हेडलाइट देख के ही आपको पता चल गया होगा कि भाई ये कार एक डॉज कार है, क्योंकि पीछे से देख रहे हो इस तरीके से ही जा रही है वो, और एंड में जा करके भाई पीछे से इसी तरीके से खत्म हो रही है। और पता है डॉज और मस्टैंग भाई पीछे से ऐसी ही दिखती हैं सेम टू सेम। तो भाई ये मुझे स्पेशली बहुत अच्छी लगी। एक तो भाई ये डॉज कार की तरह है और ऊपर से ये कैप्टन अमेरिका की कार है, और ये दोनों ही मेरे बहुत फेवरेट है। तो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ हमारी तीसरी कार, क्योंकि हमारे पास टोटल इसमें छह कार मिलने वाली है। तो भाई साहब ये जो कार है ब्लैक वाली, शायद ये होकाई वगैरह की हो सकती है, लेकिन इसकी शक्ल से भाई ये पता चल रहा है कि ये एक बैटमैन की कार है और इसको एवेंजर में डाल दिया गया है, क्योंकि भाई ऐसा इन्होंने कुछ लिख भी नहीं रखा है इसके पीछे एवेंजर, देख रहे हो आप, मतलब कहीं पे इस पे लोगो भी नहीं है। और इन्होंने भाई एक मैकलेरन की तरह इस गाड़ी को बना रखा है जो बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही है। ये देखो कितनी प्यारी लग रही है। इसका जो लाल वाला गिलास है बहुत ज्यादा इंप्रेस कर रहा है भाई मुझे, बहुत ही ज्यादा। और ये देखो भाई इंजन देखो भाई साहब, इसके अंदर we sixteen वाला इंजन लगा हुआ है इसके अंदर, क्योंकि जिनके अंदर we sixteen engine होते हैं ना उसके पीछे ही दिए जाते हैं इंजन, उनका इंजन कभी भी आगे आपको मिलेगा ही नहीं। तो बहुत ही गजब की है। और ये पीछे देख रहे हो इसके मतलब कि एग्जॉस्ट कितने हाई लेवल वाले हैं भाई, ये बहुत एडवांस कार बना रखी है सचमुच में।
आपको भी पता लग जाएगा कि अगर आप देखोगे ना तब आपको पता चलेगा कि भाई ये तो एक्चुअल में एक सोलह सत्रह करोड़ की जो गाड़ियाँ होती हैं ये वो वाली गाड़ी और बहुत ही सेक्सी है और ये ब्लैक कलर में मेरी फेवरेट है, मतलब ब्लैक कलर जो है ना मेरा फेवरेट कलर है, तो इस वजह से मुझे पसंद आई। बाकी अभी तक मुझे पता नहीं चल पाया कि कौन से सुपर हीरो की कार है, आप बताना कि कौन से सुपर हीरो की कार है, क्योंकि मैंने किसी सुपर हीरो के पास नहीं देखी एवेंजर्स में। हाँ शायद ये बैटमैन के पास एक बार को हो सकती है, क्योंकि भाई बैटमैन भी जो है काफ़ी रिच दिखाते हैं बैटमैन को। और अब भाई मैं आपको बता दूं ये हमारे पास दो कार और बची हैं, ये एंटमैन की है और ये स्पाइडरमैन की। लेकिन भाई साहब आपका दिल आ जाएगा इस पे, एक बार इसको देखो भाई, एकदम नेक्स्ट लेवल वाली चीज बना रखी है भाई, एक कतई जहर। ये देखो भाई साहब स्पाइडरमैन का लोगो जिसपे स्पाइडर छपी हुई है, और ये वाला जो इन्होंने लोगो बनाया ना ऊपर से बॉडी बना रखी है, ये बॉडी भी एक्चुअल में इन्होंने स्पाइडर में ही बनाई है कि मतलब इसको देख के भी आपको मकड़ी की याद आ जाएगी। और ये स्पाइडरमैन की कार जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है भाई, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो है टोनी स्टार्क से डिजाइन करवाई है, यानी कि हमारे आयरन मैन भैया से, क्योंकि उसी के पास इतनी ज़्यादा अच्छी इंजीनियरिंग है और भाई वही बंदा बना सकता है ऐसी कारें। ये देख रहे हो मतलब इसकी चेसी वगैरह देखो भाई कितनी बढ़िया यार, और ये लाल कलर में बहुत ज़्यादा मुझे आज नेक्स्ट लेवल इस बंदे ने भाई मुझे इंप्रेस करा। ये वाला हिस्सा इसका प्लास्टिक का और बाकी ऊपर का मेटल का है, तो यानी कि जो डाईकास्ट कार है भाई बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव लगी, और इसके अलॉय व्हील वगैरह भी बहुत ही अच्छे लगे। तो स्पाइडरमैन की कार भी मुझे बहुत प्यारी लगी, अगर आपको भी लगी हो तो भाई लाइक जरूर करना वीडियो को। तो इसको भी रखते हैं भाई इसकी जगह पर। और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ भाई एक सरप्राइज एलिमेंट वाली कार जो कि है एंटमैन की कार। ये देखो भाई क्या इसके पंख बना रखे हैं, कितने गजब। और इसके अंदर भाई तीन एग्जॉस्ट दे रखे हैं पीछे जो बहुत ही गजब है। और इसका व्हील देखो भाई कितने सेक्सी व्हील है भाई साहब, मतलब कि ये एलॉय व्हील बहुत प्यारे हैं। और आगे से अगर ये किसी को हिट कर दे तो भाई गाड़ी तोड़ देगी। और ये आगे पूरा का पूरा एंटमैन वाला जो लुक है ना वो दे रखा है, क्योंकि एंटमैन का हेलमेट कुछ इसी तरीके का होता है और भाई यही सेम उसकी ड्रेस का डिजाइन होता है। तो एंटमैन की कार स्पेशली मुझे पसंद आई भाई। ये तो मेटल में बनी हुई है जो कि बहुत ही तगड़ी है, क्योंकि ये डाई कास्ट की है। और अब ना मैं तुम्हें एंटमैन का बाप दिखाता हूँ, जिसे कहते हैं ना एंटमैन का बाप। ये देखो और ये देखो भाई, है ना, मतलब कितना जंबो साइज। तो मेरे को भाई यही दिखाना था, बट लेकिन इसके अंदर भी एक ट्विस्ट है। ये वाली जो है ये पूरी की पूरी प्लास्टिक की है और ये पूरी की पूरी मेटल की है, क्योंकि ये डाई कास्ट कार है। अगर इतनी बड़ी कार खरीदता तो भाई साहब मेरा बिल बहुत बैठ जाता। तो ये देख रहे हो ये भाई कितनी बड़ी है, ये है भाई साहब जंबो एंटमैन कार जो कि बहुत तगड़ी है भाई, नेक्स्ट लेवल ब्रो। मतलब सचमुच में यार वाह यार क्या चीज है। और ये पता ये वाली पुश बैक कार है जो बहुत ही ज्यादा गजब की है, और इसके अंदर भी तीन एग्जॉस्ट दे रखे हैं, और इसके अलावा व्हील भी बहुत ज्यादा सेक्सी हैं। इसके पंख की वजह से जो है पता है इसको काफी स्पीड मिलती है चलने में। तो भाई ये जो है मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी। मतलब एक बार आप दोबारा से देखो यार, इसका साइज देखो और इसका साइज देखो। लेकिन भाई मैं दोबारा बता रहा हूँ, इसके ना लुक पे मत जाना, ये प्लास्टिक की है और ये मेटल के डाई कास्ट की है, तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा तगड़ी है। और इसका जो लाल वाला पार्ट है आप देख के समझ ही सकते हो कि भाई ये एकदम ओरिजिनल है और ये पेंट किया हुआ है। तो है ना, मतलब कि इनमें कितना ज़्यादा दम। और इसके एलॉय व्हील और इसके एलॉय व्हील आप देख सकते हो, साफ पता चल रहा होगा कि मेटल का ये वाला बना हुआ है और ये वाला प्लास्टिक का बना हुआ है। तो भाई आज मैंने आपको दिखाया है एवेंजर्स की सात कार। तो ये टोटल कलेक्शन था भाई सात कारों का, जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था।
अगर आपको इन सात कार में से कोई सी भी कार पसंद आई हो या आपको सातों ही सात कार पसंद आई हो तो आप जो कमेंट बॉक्स में भाई अपना नाम लिख देना और उसके आगे वाव लगाना और भाई वीडियो को लाइक जरूर करना ताकि मैं जो आपको इन सभी को गिव अवे कर सकूं और अपना एड्रेस जरूर मेंशन करना लाइक करने के बाद, ताकि जो है एग्जैक्ट ये आपके एड्रेस पर ही पहुंच सके। तो चलो भाई ये सब जो है मैं इनको वापस से इनकी जगह पर अरेंज कर देता हूं और मैं उसके बाद आप लोगों को दिखाने वाला हूं हमारा उड़ने वाला डोरेमोन जो कि रिमोट कंट्रोल से उड़ता है, यानी कि रिमोट कंट्रोल हेलीकॉप्टर, जो कि कह रहा है भाई मैं हूं जियान, मेरा गाना है बड़ा सुरीला, जो कि सचमुच में बहुत ही ज्यादा बेसुरा गाता है। भाई ये है हमारा फ्लाइंग डोरेमोन, इन्होंने जिन्होंने की थोड़ी बहुत इंस्ट्रक्शन दे रखी है, लेकिन हमें इंस्ट्रक्शन की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि हमें पता है कि इसके अंदर भाई एलईडी लाइट भी जलती है और इसके अंदर म्यूजिक भी चलता है और साथ ही में ये जो है भाई चार्ज होता है। तो भाई मैं आपको बता दूं इसको मिलती है, देख रहे हो मतलब कि चार प्रोपेलर मिले हुए हैं, ये देख रहे हो एक दो तीन चार, यानी कि चार पंखुड़ियां हैं इसके पास। और भाई चार्जिंग का बहुत ही सिंपल फंडा है, कुछ नहीं करना है, इसको इस तरीके से बस इसके अंदर लगाना और ये वाला हिस्सा अपने करके किसी भी चार्जर में लगा करके इसे चार्ज कर लेना। यहाँ पर लाल लाइट जलनी शुरू हो जाती है और जब वो बुझ जाती है तब समझ लेना कि पूरा का पूरा ये जो है चार्ज हो चुका है। और यहाँ से जो है आप इसको ऑन कर सकते हो, वाला जो बटन है ना बस इसको ऑन करना है। तो जैसे ही आप ऑन करोगे तो भाई ये जो है चलने के लिए रेडी हो जाता है। तो इसके अंदर आप देख रहे हो ये इसका एक रिमोट कंट्रोल है जो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, सिर्फ इस पर ऑन ऑफ लिखा हुआ है, तो यानी कि आपको सिर्फ इसी को दबाना है। तो ये दबा देते हैं हम इसको और ये देखो भाई सच में मतलब काफ़ी अच्छा है ये। और अभी शायद ये पूरा चार्ज नहीं है तो अभी मैं इसको चार्जिंग में लगा दूंगा ताकि मैं इसको आपको लाइव दिखा सकूं। और ये देखो इसके अंदर इस तरीके से एक छोटी सी नीली लाइट जलती है। तो आओ यार इसको जो है ना मैं आपको एक लाइव डेमो दिखाता हूँ।
Rc helicopter वाला डोरेमोन, ये देखो भाई रे, ओ वाह यार ये देखो इसको, देखो भाई कितना ज्यादा फ्लाइंग कर रहा है ये भाई, कितना ऊपर तक जा रहा है उड़ता हुआ। ओ भाई साहब मुझे लग रहा है कहीं ये हमारी छत में छेद ना कर दे। <laughs> ओए भाई रे कितना गजब लग रहा है यार, ये पंखुड़ी पे घूमता हुआ ऐसा लग रहा है डोरेमोन ने गैजेट को निकाल के अपने सर पे लगा लिया। भाई साहब क्या घूम रहा है यार, कतई गजब भाई साहब, और आवाज इतनी तेज आ रही है मैं आपको क्या ही बताऊं। और ये देखो यार अंधेरे में भी भाई साहब एकदम नीला जगमगा रहा है, मतलब डोरेमोन का फेवरेट कलर है भाई नीला कलर, और हमारा भी नीला कलर।
सचमुच में भाई ये जो इसके नीचे जो इंफ्रारेड सेंसर लगा हुआ है ना, एक्चुअल में पता है इसकी मदद से बहुत ही ज्यादा आसानी हो रही थी इसको और ज्यादा अच्छे से उड़ाने में। ये भाई सही में डोरेमोन के जितने भी गैजेट होते हैं बहुत कमाल के होते हैं। और डोरेमोन के गैजेट में आज मैं लेकर के आया हूँ एक डोरेमोन का मेटल का Spinner, जो पूरा का पूरा भाई कास्ट आयरन का बना हुआ है, यानी कि प्लास्टिक का नहीं है, बहुत तेज स्पीड में चलता है। और भाई ये जो है ना आपको तो पता ही है इसके पास हमेशा इसकी पॉकेट है ना जो छोटी वाली, इसमें गैजेट ही गैजेट होते हैं, इसमें से कुछ भी निकालता है अपने सर के ऊपर लगा लेता है और उड़ जाता है। तो सेम ये इसने वही करा है कि इसने इसमें से एक हेलीकॉप्टर निकाला, इसने अपने सर पे लगाया और भाई ये जो है ना एक हेलीकॉप्टर वाला डोरेमोन बन गया। और ये इंफ्रारेड भाई बहुत काम कर रहा था, जैसे हल्का सा हाथ करो ना बहुत ऊंचा जा रहा था ये। तो ये वाली जो इसकी भाई जो सेंसर है ना भाई बहुत गजब का लगा मुझे, बहुत ही मस्त चीज लगी यार। अगर आपने भी इससे पहले, आज से पहले ऐसा एक डोरेमोन वाला कोई हेलीकॉप्टर उड़ाया तो भाई वीडियो को जरूर लाइक करना, और अगर कोई बात नहीं, अगर आपने नहीं उड़ाया हो तो आप अपने नाम के आगे लिख देना doraemon helicopter और उसके आगे वाव लगा देना, ताकि मैं जो आपको इसको गिव अवे कर सकूं। तो चलो अब इसको रखते हैं इसकी जगह पर। और अब भाई मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं हमारा Piano, और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा डोरेमोन का Spinner. को देखते ही ना मुझे माउथ ऑर्गन की याद आ जाती है, बचपन में आता था ना जिसको मुंह से बजाते थे पै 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 करके, तो सेम भाई ये उसी तरीके से एक डिजाइन करा गया है। लेकिन ये सच में बजता है यार, ये ना एक्चुअल में डिजाइन तो कर रखा है लेकिन फिर भी ये बजता है, तो जिसकी कि मुझे खास बात लगी। अरे अच्छा ये दोस्तों अभी इसके अंदर बैटरी नहीं डाली <laughs> तो मेरे को लगा यार, मैं कह रहा यार ये क्या हो गया, मतलब कि मैंने तो देखा था यार ये बजते हुए, तो बज क्यों नहीं रहा है। तो इसके अंदर जो हमें दो डबल ए बैटरी डालनी पड़ेगी। ये डाल दे भाई, मैंने इसके अंदर दो बैटरी, एक बैटरी इधर की तरफ सरका दिया और एक ये रही। तो उसके बाद आपको जो है ना इसको टाइट से लगा देना है। और अब सुनना भाई इसका म्यूजिक, इसके अंदर ना स्पीकर भी नहीं दे रखे, पता ये भी डिजाइन कर रखा है प्लास्टिक में, पर लेकिन आवाज जो है ना वो इन बटनों के नीचे से आने वाली है। तो ये सुनो, मुझे इतना अच्छा बजाना नहीं आता है तो भाई कोई बात नहीं, मुझे जियान समझ कर सुन लेना कि मैं हूं जियान, मेरा गाना बड़ा सुरीला है। ये देखो <laughs> मतलब सचमुच में यार इतना गंदा बजा रहा हूं मैं, मेरे को खुद समझ में नहीं आ रहा कि मैं कौन सी धुन बजा रहा हूं। तो भाई आप देख रहे हो मतलब कि ना मुझे इतना अच्छा बजाना नहीं आता, लेकिन यार अगर आपको लगता है कि आप इससे अच्छी धुन बजा सकते हो और सचमुच में अगर मेरे से अच्छा बजा सकते हो, अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपको बजाना नहीं आता लेकिन आपको ये लगता है कि यार इस बंदे से तो मैं काफ़ी गुना अच्छा बजा सकता हूँ, तो भाई कमेंट बॉक्स में अपना नाम जरूर लिखना और उसके आगे वाव लगाना, ताकि मैं आपको इसको गिव अवे कर सकूँ। और भाई वीडियो को लाइक करना ताकि जो है ये Piano आप तक बड़े ही आसानी से पहुंच सके। तो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ हमारा डोरेमोन का Spinner, जो बहुत ही ज़्यादा गजब का है, क्योंकि भाई ये यहाँ पर पहली बात ये कभी भी मिलता ही नहीं है, ये हमेशा जो है आउट ऑफ स्टॉक रहता है। तो यहाँ पर जो दुकानों पर आपको अवेलेबल नहीं मिलेगा ये, इसीलिए जो है ना ये आपको बाहर से मंगवाना पड़ता है। मैंने खुद इसको ताइवान से मंगवाया था और भाई मैं ये कह कह के थक गया हूँ कि ये जो है सच में बहुत गजब का है। हैरी पॉटर की झाड़ू चुरा के पता नहीं कहाँ जाता है ये, आज तक इसने मुझे भी नहीं बताया। और ये एंजल बन के भाई जो बादलों में सवार है ना बंदा, इसकी कोई भाई कोई होड़ नहीं कर सकता, क्योंकि भाई ये पढ़ता भी पूरा है, तो इसलिए इसको बादलों में उड़ने का पूरा अधिकार है। और ये देखो पूरा डोरेमोन लिखा हुआ है एग्जैक्ट स्पेलिंग के साथ, ये हुई ना बात। और ये देखो स्माइली फेस बना हुआ है डोरेमोन का, और ये भाई बर्फ की वादियों में घूम रहे हैं। और ये देखो नोबिता, सुजुका और भाई ये सारे के सारे भाई बर्फ में घूम रहे हैं। और ये वाला मेरा फेवरेट है जिसमें काउबॉय बन के नोबिता और डोरेमोन आराम से भाई मस्ती कर रहे हैं। ये देख रहे हो बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं, और इसके अंदर छोटे छोटे स्टील के 28 कंचे लगे हुए हैं स्टील वाले, जो कि ये देख रहे हो आप, ये वाला जो है मैं आपको एक बार ना इसको भी दिखाई देता हूँ। तो भाई ये जो है ना इसके अंदर टोटल आठ कंचे लगे हुए हैं स्टील के, और इसके अंदर बैरिंग के अंदर भाई जो है इसके अंदर सिर्फ छोटे से कंचे लगे हुए हैं पांच, लेकिन इसके अंदर अट्ठाईस स्टील के कंचे लगे हैं छोटे इसके अंदर, जिसकी वजह से दिखता भी नहीं, और इसी वजह से ये बहुत तेज चलता है इस वाले के मुकाबले। तो इसको भी मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले आप इसको देखो, क्योंकि इसकी स्पीड भाई रुकने वाली नहीं है। तो ये देखो निन्यानवे, अंठानवे, सौ।
ओह भाई इसकी हवा जो है ना लिटरली भाई मेरे ना गालों तक आ रही है और सच में मुझे अपने पता भाई हाथों पर भी फील हो रही है। ये देखो मेरे हाथों पर भी ना इसकी हवा बहुत अच्छी तरीके से आ रही है और इसकी आवाज़ ओहो सच में यार बहुत औसम है यार। वाह क्या प्यारी वॉइस है यार, सच में यार इतना प्यारा साउंड है और ये रुकने वाला नहीं है। और यार मैं आपको एक चीज़ बताऊं, अगर कोई बंदा खाली बैठा ना और वो इसको घुमाता रहेगा तो भाई इसको कम से कम चार पाँच मिनट तक वो बड़े आराम से चला सकता है, क्योंकि इसकी स्पीड ही बहुत अच्छी है। आपको ऐसा लगेगा कि ये रुकने वाला है, रुकने वाला है, रुकने वाला है, लेकिन ये ना इतनी जल्दी रुकता नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना जो इसके अंदर अट्ठाईस कंचे हैं वो भाई इसके अंदर से हवा भी पास नहीं होने देते, जिसकी वजह से बहुत अच्छे तरीके से और बहुत स्पीड से चलता है। तो यार इसको ना मैं ही रोक लेता हूँ, क्योंकि मुझे आपको वो वाला भी दिखाना है जिसकी मैं आपको बात कर रहा था। और इसकी स्पीड जो है ना, अगर आप इसको ऐसे छोड़ दोगे तो अब देखना भाई, और इसको मैं आपको चला के दिखाता हूँ, है ना, मतलब कितना गजब का। और ये सचमुच में भाई ये भी बहुत तेज चलता है और ये ना सही में काफ़ी तेज चल रहा है भाई, इसकी भी ना हवा मुझे महसूस हो रही है। और ये सुनहरा कलर होने की वजह से, गोल्डन कलर के होने की वजह से बहुत ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। ऐसा लग रहा है किसी ने इसके ऊपर भाई चमकीली बिखेर दी हो, क्योंकि ये इतना प्यारा लग रहा है भाई, ऐसा लग रहा है सोने वाली चमकीली होती है ना इसके ऊपर वो बिखेर दी हो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अब आप उसको देख रहे हो, मतलब कि उसको मैंने कितने धीरे से चलाया था, लेकिन तब भी पता है वो अभी भी चल रहा है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना भाई वो हवा काटने का भी मौका नहीं देता। ये देखो कैसे घूम रहा है पंखुड़ी की तरह, और इसको मैंने कितनी तेज चलाया था और ये तब भी तेज चला था ये बहुत। ये देखो एक बार और दिखाता हूँ ना, ये गोलाई में भाई इसने चक्कर लेना शुरू कर देता है <laughs> मतलब सचमुच में बहुत ज्यादा खूबसूरत लगता है, लेकिन ये उतनी तेज नहीं है जितनी तेज वो है, पर लेकिन फिर भी भाई मुझे बहुत ज्यादा पसंद है ये वाला भी, क्योंकि भाई मेरा फेवरेट है ये भी। वो तो है ही क्योंकि भाई वो डोरेमोन है और ये भी मेरा फेवरेट है, तो मुझे स्पिनर्स काफी ज्यादा पसंद आते हैं। यार अगर आप दोनों को ये पसंद आया तो आप जो कमेंट बॉक्स में अपने नाम के आगे अमेजिंग लिखना या फिर वाव लिखना और इनका नाम लिख देना, जैसे डोरेमोन या फिर ये वाला गोल्डन Spinner, ताकि मैं आपको इसको गिव अवे कर सकूं। और अगर आपने आज से पहले भाई साहब ऐसे Spinner नहीं देखे थे तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके लिए ही ये Spinner. तो भाई वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि मैं जो आपको बड़े ही ईजिली तरीके से इसको आप तक पहुंचा सकूं। तो भाई ये देख रहे हो, मतलब बहुत ही ज्यादा मेरे पास है भाई, कम से कम मेरे पास सौ से भी ज्यादा है। तो इसलिए भाई अब मैं सोच रहा हूं कि आपको मैं दिखा दूं हमारा मोटू पतलू का लट्टू, जिसमें सात रंग की एलईडी लाइट जलती है। लेकिन उससे पहले स्पाइडरमैन भाई जाला फेंक रहा है, बहुत देर से अटका पड़ा, ये सोच रहा है मेरे को कोई उठाता क्यों नहीं है। तो भाई ये जंबो बॉक्स और कितना ज्यादा चिड़िया, आज से काफी साल पहले जो है ना इस तरीके की तो भाई चैनें भी नहीं होती थी। और इसकी जिप देखो एक भी बार अटक नहीं सकती। और ये देखो इतना बड़ा स्पेस है भाई इसके अंदर, और इधर ये जाली वाला स्पेस भी दे रखा है जिसमें आप अपना कोई सा भी सामान रख सकते हो, पेन, पेंसिल, शॉर्पनर वगैरह, रबड़ वगैरह कुछ भी रखो इसके अंदर, आपको जो है जाली के आर पार बड़े आसानी से दिख जाएगी और इसमें आपकी सेफ की सेफ रहेगी। और इसके अंदर आप अपने स्केच पेन वगैरह अटका सकते हो और इसमें आप अपनी छोटी मोटी कोई भी डायरी रख सकते हो इतने प्यारे तरीके से। और यार मतलब कितनी लंबी है पता है ये साइज में, यार मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो कितनी बड़ी पेंसिल है यार ये, मतलब आप सोच लो इतने बड़े जो है ना कोई भी कलर नहीं होते हैं। तो इसके अंदर आप अपने स्केच पेन भी अटका सकते हो, आप इसके अंदर अपने पेन पेंसिल को भी बड़े आराम से अटका सकते हो। और इसके अंदर पता है आप अपना डी रख सकते हो, फुट्टा रख सकते हो, प्रकार रख सकते हो। भाई इसके अंदर आपका सारा का सारा Geometry Box का जितना सामान होता है ना वो सबका सब इस जंबो पेंसिल बॉक्स में बड़े आसानी से आ जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया भाई इसकी जिप में पता कोई भी टेंशन नहीं होती है। देखो आपको मैं धीरे से भी दिखाता हूँ ना तो आप अचानक से देख सकते हो कि इसकी क्वालिटी कितनी दमदार है भाई, सचमुच में भाई ये the amazing Spiderman की जो भाई पेंसिल बॉक्स जो है ना मुझे बहुत पसंद है। तो अगर ऐसा ही जंबो बॉक्स आपको भी पसंद आया तो आप अपने नाम के आगे लिखना भाई स्पाइडरमैन जंबो पेंसिल बॉक्स, ताकि मैं आपको इसे गिव अवे कर सकूं। और ये भाई स्टाइल के लिए भी बहुत अच्छा है, आपको इसको अपने बैग में रखने की भी जरूरत नहीं है। अगर आपको अपने क्लासरूम तक जाना तो आप इसको अपने हाथ में इस तरीके से पकड़ो जिस तरीके से एक किताब को पकड़ते हैं, बुक को पकड़ते हैं, और ऐसे आप चल सकते हो बड़े से आराम से। ऐसा लगेगा कि भाई ये सचमुच में आज कोई एक एग्जाम देने जा रहा है या आप कोई पेपर करके आए हो। तो बहुत ही गजब की चीज़ है और बहुत ही ज़्यादा बवाल है भाई, सही में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है ये। तो भाई अगर आपको भी अच्छा लगता हो तो यार लाइक ज़रूर करना। तो अब मैं आपको भाई दिखाने वाला मोटू पतलू वाला हमारा लट्टू के साथ, और ये घूमने के बाद ना इस तरीके से भाई लाइटें जलती है, इसके अंदर 360 डिग्री पे घूमता है, यानी कि पूरा का पूरा गोल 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 घूमेगा। और आप ये देख सकते हो पूरी की पूरी इसकी पैकिंग जो बहुत ही तगड़ी बना रखी है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ भाई ये लट्टू, मतलब कि एक Spinner जो कि बहुत ही गजब का है, और इसके साथ मिलता है एक हमें इस तरीके से बालों वाला लट्टू। ये देख रहे हो मतलब 1 2 3 4, यानी कि ये चार लाइट है ना एकदम 360 डिग्री में जब घूमते हैं तो बहुत ज्यादा इसको बड़ा बनाती हैं। और इसके अंदर भाई 3 सेल डले हुए हैं छोटे वाले जो हमारी घड़ी में डलते हैं, जो सेम उस वाली Watch में डले हुए हैं और इस बैंड में भी डले हुए हैं, जो कि मैंने डोरेमोन का बैंड दिखाया था, डोरेमोन की Watch दिखाई थी, उसके अंदर भाई 2 सेल हैं और इसके अंदर 3 सेल डलते हैं, और इसके अंदर भी 3 सेल डलते हैं। और ये जो स्टील की टिप देख रहे हो इसी के बेस पर ये भाई बहुत ज़्यादा तेजी से चक्कर लगाता है। कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल है, इस तरीके से होल्डर को इसमें अटैच करना है और 3 बार इसको बस आपको करना है। देखो 1 2 और ये 3। अब इसके बाद ना भाई इसको सीधा जैसे ही आप छोड़ोगे बहुत तेजी से घूमता है। तो आओ यार मैं ना आपको एक लाइव डेमो देता हूँ।
तो Spinner को अब हम करने वाले लॉन्च, और ये देखो ओ, भाई साहब यार कितना बढ़िया लग रहा है यार। ओ भाई मोटू के बाल तो देखो यार, हरी लाइट, लाल लाइट, नीली लाइट, और ये अंधेरे में दिखेंगी। अब ओ भाई साहब लाल भी है इसके अंदर, हरी भी है, नीली भी है और गुलाबी भी लाइट और पीली लाइट भी है। ओ भाई साहब मजा ही आ गया भाई साहब देख के।
सही में यार ये मोटू पतलू वाला भाई, मोटू तो <laughs> समोसे खा खा के एक तो बहुत ही ज्यादा मोटा हो गया, और ऊपर से भाई बंदा सच में दिल खुश बंदा है, एकदम एकदम दिल गार्डन गार्डन कर देता, कतई गजब भाई साहब, बवाल यार। वाह यार मतलब इतना प्यारा घूम रहा था ना यार, इतनी अच्छी अच्छी लाइटें निकाल रहा था कि आपका भी ना भाई नाचने का मन कर जाएगा कि भैया रे मोटू पतलू भैया कहाँ जा रहे हो, रुको रुको आके एक समोसा तो खाओ। <laughs> आपको देख कर ना यार इसके ना कार्टून की याद आएगी, पता है इतना बढ़िया है। और भाई मूछे देखो, मतलब मूछे हो तो मोटू जैसी हो वरना ना हो, इतना गजब का बंदा है भाई। आधे बाल इधर की तरफ आधे बाल ऊपर है ही नहीं, क्योंकि भाई इसी की वजह से तो बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहा था गोल गोल घूमता हुआ, तभी इसीलिए तो भाई मोटू सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है। लेकिन मुझे पतलू भी ज्यादा पसंद है। आपको क्या पसंद है, मोटू या पतलू, या फिर आपको मेरी तरह दोनों ही पसंद है? तो आप जो है जरूर लिख के बताना। और अगर आपको भाई लट्टू पसंद आया हो तो आप जो है लिख देना मोटू पतलू Spinner और उसके आगे अपने भाई नाम लिखना और वाव जरूर लिखना, ताकि मैं जो आपको इसको गिव अवे कर सकूं। और अब इसको रखते हैं इसकी जगह पर। अब मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं एक electricsharpener जिसके अंदर की सिर्फ आपको जो है सिर्फ पेंसिल डालनी है और पेंसिल ऑटोमेटिक छिलके बाहर आ जाएगी, जो कि बहुत ही ज्यादा कमाल का होने वाला। और भाई ये पता ड्रीम स्पेस की तरफ से आता है ये electricsharpener, जो बहुत ही गजब का। ये बंदा तो भाई एस्ट्रोनॉट हमारा हमेशा उड़ के निकल लेता है किसी भी ग्रह पे, जो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है यार, सही में बहुत ही कमाल का बंदा है ये। देखो इसके अंदर शार्पनर लगा हुआ है इलेक्ट्रॉनिक वाला, और सही में यार कैसी एडवांस लेवल की चीज लग रही है, ऐसा लग रहा है ना कुछ रोबोटिक सिस्टम हो। और ये जो है ना भाई ये इसके अंदर लेवल दे रखी है कि आपको छोटी निब रखनी है, बड़ी निब रखनी है, और कितनी पतली रखनी है, कितनी मोटी रखनी है, तो उस चीज़ के लिए ये। और यहाँ पर भाई इसके अंदर दो डबल ए बैटरी डलती है, जो कि मैंने इसमें ऑलरेडी डाल रखी है। बहुत ज़्यादा गजब का लगता है भाई ये भाई। इस तरीके से आपको इसके अंदर दो सेल डाल देने हैं। और भाई ये इसका चार्जिंग पॉइंट, अगर आपको इसको चार्ज करके यूज करना है तो आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं। और एक चीज बताऊं, इसके साथ मिलते हैं हमें ये दो शार्पनर फ्री। तो भाई साहब अगर आपके ये वाला शार्पनर कभी घिस जाता है तो आप इसको एक्सचेंज भी कर सकते हो। तो मैं आपको बताता हूँ भाई, ये एक तो भाई आपका डेढ़ साल चलने वाला है, और ऊपर से अब तुम यार इसका ना जादू देखना भाई। पहले तो भाई मैं इसको बीच में कर लेता हूँ क्योंकि भाई मेरे को नॉर्मल रखनी है, मतलब यार कुछ करना ही नहीं पड़ रहा मुझे। ओहो भाई साहब सही में यार ये कितनी गजब की हो रही है। देखो भाई छिलका देखो यार कितना प्यारा लग रहा है यार इसका छिलका। ओ भाई साहब एक नजर मारो यार इसके छिलके पे, भाई साहब कितना सुंदर लग रहा है यार। ओहो अमेजिंग भाई रे, मुझे लगता है शायद भाई पेंसिल छिल चुकी है। ओ my God guys ये देखो यार कितनी सुंदर इसने निब छिली है। मैंने इसको बीच में नॉर्मल कर रखा था, तो अगर मैं इसको यानी कि एडवांस करता तो ये और भी लंबी निब देता, लेकिन ज़्यादा लंबी मुझे चाहिए नहीं थी क्योंकि मुझे कोई पेंटिंग नहीं बनानी थी, सिर्फ ये हैंड राइटिंग के लिए थी। तो देखो यार कितनी बढ़िया कर रखी है इसने निब को, यानी कि आपकी इससे हैंड राइटिंग सचमुच में बहुत ज़्यादा अच्छी आने वाली है, ऑसम आने वाली है यार। ये बहुत ही ज़्यादा एकदम वाव वाला शार्पनर है भाई साहब, क्या शार्पनर है। और इसको खोलना ही बड़ा आसान है, देखो ईजी टू यूज है, बस इस तरीके से आपको खोलना है और ये आपका जो डस्ट है बड़े आसानी से आपका बाहर आ जाएगा और आप इसको डस्टबिन में डाल सकते हो। तो ये देखो भाई मतलब कितने अच्छे तरीके से छीला और ये कितना एचडी लग रहा है यार, कमाल है भाई साहब। मतलब पेंसिल को भी कोई आपकी दिक्कत नहीं होगी और आपका शार्पनर का शार्पनर भी यूज हो जाएगा। इसको ना इसके अंदर वापस से लगाना भी पता बहुत ही ज्यादा ईजी है, बस इस तरीके से आपको कस देना है। तो ये देख रहे हो मतलब ऑटोमेटिक लग भी गया, कमाल है यार सही में भाई। इसे कहते हैं कि मतलब कि ना आज के जमाने की चीज 2023 में शार्पनर हो तो ऐसे हो कि मतलब कि बंदे को हाथ से ऐसे ऐसे करके छीलना ना पड़े, इसके अंदर डालो और ऑटोमेटिक छिल जाएगा। बस दो सेल इसके अंदर लगा दो, अगर सेल भी नहीं लगाने तो घर से चार्ज करके लेके जाओ, लेकिन सेल ज्यादा बेटर है। सेल से क्या है ना भाई कि आपको डिपेंड नहीं होना पड़ेगा कि चार्जिंग लगानी है या नहीं लगानी है। और ऊपर से जब आपका आपका ये शार्पनर घिस जाए तो आप चार पांच महीने बाद जो दूसरा शार्पनर लगा सकते हो, अगर वो घिस जाए तो फिर चार पांच महीने बाद तीसरा लगा सकते हो। तो यानी कि ये आपका डेढ़ साल बड़े ही आराम से निकाल देगा।
बहुत ही अच्छी चीज लगी यार मुझे। अगर आज से पहले आपने इस तरीके के शार्पनर इस्तेमाल करे हैं तो भाई मुझे जरूर बताना, और अगर नहीं करे तो कोई बात नहीं। अगर आपने ये देख करके आपको भी अच्छा लगा हो तो भाई वीडियो को लाइक करना, और अगर भाई साहब आप भी चाहते हो कि आपके पास भी एक ऐसा शार्पनर हो तो आप जो है अपने नाम के आगे लिख देना electricsharpener और उसके आगे वाव लगाना, ताकि मैं आपको इसको गिव अवे कर सकूं। तो अब रखते हैं इसको इसकी जगह पर। हमारी रेंज रोवर बाइक ग्रीन कलर की और एक हेलो किट्टी वाली ज्योमेट्री जो कि 360 कैलकुलेटर है, यानी कि 360 कैलकुलेटर, किसी भी एंगल से कैलकुलेट कर लो आपका आंसर सही ही आएगा। पता है कैसे, मैं आपको दिखाता हूं भाई। अब तुम ना चौंकने वाले हो, पता है क्यों? क्योंकि भाई एक तो पहले ना स्पेस की बात करेंगे तो भाई ये देखो, ये हैप्पी वालों की तरफ से आती है और ये हेलो किट्टी है जो बहुत एचडी बनी हुई है, और ये देख रहे हो मतलब बारकोड वगैरह इसके ऊपर हर चीज लगी हुई है। तो ये देखो स्पेस 1 से लेकर 9 तक इसके अंदर भी टेबल दिया जाता है और इसमें आप छोटी मोटी रबड़ रख सकते हो अपनी, और इधर आप जो अपनी पेंसिल वगैरह अटका सकते हो। और ये आपको मिलता है एक शार्पनर केस जो कि भाई आप इसमें छोटी पेंसिल छील सकते हो और इधर अपने वैक्स क्रियोन यानी कि मोम वाले कलर छील सकते हो, और इधर से सारा का सारा इसका डस्ट निकाल सकते हो, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है। और इसके अंदर जो भाई आपको मिलता है एक स्टिकर, ये देखो कभी किट्टी जो है बैग लेके चलती है तो कभी किट्टी अपना बैठ जाती है, है मतलब कितना रैंडम स्टिकर है जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ये आप चाहो ना तो अंदर बाहर भी हो जाता है इस तरीके से। आप जब जो है जैसे इसको दबाओगे हल्का सा तो ये इस तरीके से आप इसको अंदर बाहर कर सकते हो। लेकिन भाई कैलकुलेटर जो है ना मैं बाहर ही रखता हूँ क्योंकि मुझे बाहर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन जैसी आपकी अगर मैडम देख लें कि आपके पास ऐसी ज्योमेट्री है तो इसको घुमा लेना ताकि आपकी किट्टी बाहर आ जाए और आप अपनी मैडम से पिटने से बच जाओ। तो ये ऑन ऑफ के इसमें बटन दे रखे, ये ऑन कर लिया हमने। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें 360 तरीके कैसे हैं। देखो जैसे कि 2 दूनी कितना होता है, तो आप 2 जमा 2 करके भी 4 निकाल सकते हो, और अगर आप चाहो तो भाई साहब पता है 2 गुणा 2 भी कर सकते हो। तो अब इसके बाद भी आंसर जो है ये देखो 4 आएगा। तो अब मेरा तुम लोगों से ये सवाल है कि 4 चौके कितना होता है, यानी कि 4 4 जा कितना होता है। तो जिस किसी को भी पता है कि भाई 4 4 जा कितना होता है, यानी 4 4 जा कितना होता है, तो मुझे आंसर में लिख देना। जिस किसी का भी आंसर सही होगा मैं जो इस हेलो किट्टी वाली ज्योमेट्री को उसको गिव अवे कर दूंगा, ठीक है। तो भाई 4 चौके होता है 16, तो देखा एकदम करेक्ट आंसर आया ना। तो इसे कहते हैं भाई एकदम 360 कैलकुलेटर Geometry Box, जो कि बहुत ही तगड़ी लगी मुझे और भाई सचमुच में बहुत गजब की थी। और अगर हेलो किट्टी आप लोगों को भी पसंद है तो भाई लाइक जरूर करना, क्योंकि हेलो किट्टी मुझे बहुत ज़्यादा करेक्टर पसंद है। तो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ हमारा मिलिट्री वाला, आर्मी वाला भाई साहब चॉपर, जिसके अंदर एक छोटा सा पायलट बैठा है जो कि यूं डुक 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 करके भाई जो है इस हेलीकॉप्टर को उड़ाने वाला है। अब पायलट कितना बिदक गया, धक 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 कर रहा है, मतलब इसको भाई ये दुश्मनों के पास आज ही जाने वाला है और उन सब दुश्मनों को भाई आज ही पीट देगा हमारा ये पायलट। तो भाई ये मिलिट्री वाला जो हेलीकॉप्टर है मुझे सच में बहुत अच्छा लगा। तो यार एक जो है ना एक इसका डेमो भी लेते हैं।
तो भाई मिलिट्री वाला हमारा जो है आर्मी हेलीकॉप्टर तैयार है और अब हम करने वाले हैं हमला। तो भाई 1 और ये 2 और ये 3, ओ हो भाई साहब स्पीड देखो यार हेलीकॉप्टर की, और पायलट देखो दुक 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 दुक। तो भाई साहब आज जो है ना सारे के सारे एनिमीज जितने भी हैं हमारे उन सब के साथ बैटल होने वाला और उन सबको ये हरा के आएगा। वाओ
सच में यार बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। और वाह यार सबसे पहले तो इसके लिए ना भाई ताली बनती है, क्योंकि भाई साहब इस बंदे ने इतनी तेज की भाई इस हेलीकॉप्टर को उड़ाया बिना किसी इंजन के, बिना किसी चाबी के, बिना किसी फ्यूल के, मतलब इसे कुछ किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ी, बस हल्का सा ऐसा पुश कर दो ना। <laughs> मतलब ये बंदा हम कमाल यार भाई, मजा आ गया इस बंदे को देख करके सचमुच में। तो यार अगर तुमको भी ये पायलट पसंद आया ना तो यार लाइक करना और भाई साहब अपने नाम के आगे वाव लिखना और उसके आगे लिख देना आर्मी हेलीकॉप्टर, ताकि मैं जो आपको इसको गिव अवे कर सकूं। तो अब रखते हैं भाई इसको इसकी जगह पर। तो भाई ये देख रहे हो, मतलब लैंड रोवर भाई इतनी सेक्सी लग रही है ना ये, और ये डिफेंडर वाला मॉडल है या फिर इवोक वाला मॉडल है, ये मैं तुम लोगों पे छोड़ता हूं ताकि तुम लोग मेरे को कमेंट में बता सको। हर बार अगर मैं ही बता दूंगा तो यार आप क्या बताओगे। देखो मतलब छत पे एकदम पैनोरामिक सनरूफ बनी हुई है, पूरी की पूरी छत खुल जाती है, पीछे तक चला जाता है इसका ग्लास, और आगे इन्होंने वाइपर वगैरह दे रखे है कि कभी बारिश हो तो भाई अपने आप ये साफ कर सके। और ये हेडलाइट में जो देख रहे हो ना एलईडी, ये भाई ये फ्लैश की तरह एकदम जलती भी है पता है। और ये सचमुच में इसके अलॉय व्हील वगैरह बहुत ज़्यादा प्यारे हैं, बहुत ज़्यादा सेक्सी। और ये कि ये एसयूवी कार है, यानी कि ये भाई रोड वोड पे बहुत अच्छे तरीके से चल लेती है। और ये ऑन ऑफ का बटन दे रखा है, और इसके अंदर भी हमारी डलती है कितनी, तीन बैटरी। तो भाई तीन डबल ए बैटरी जो है इसके अंदर हमें लगानी होंगी। तो इस तरीके से बड़े ही आसानी तरीके से आप इसके अंदर तीन डबल ए बैटरी डाल दीजिएगा और इसके बाद जो है आपको गाड़ी को कर लेना है ऑन। और ऑन करने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका रिमोट। तो भाई इसके रिमोट कंट्रोल का भी हमने ढक्कन हटा दिया और इसके अंदर भी हमारी डलती है दो डबल ए बैटरी। और उसके बाद इस, आप इसको बड़े अच्छे तरीके से आगे पीछे चला सकते हो। और अब मैं जैसे इस बटन को दबाऊंगा तब भाई आप कमाल देखना इस अलॉय वाले व्हील का, क्योंकि ये देखो भाई साहब इसकी ना हेडलाइट देखो एक बार, ओ माय गॉड गाइस कितनी चमक रही है ये देखो। पी पी। तो भाई सचमुच में भाई रेंज रोवर कतई गजब है भाई साहब, बहुत ज्यादा गजब है। तो मैं जाऊँ ना यार आपको इसका एक लाइव डेमो दे करके दिखाता हूँ, तो आ जाओ मेरे साथ।
यार एक बार इसका लुक देखो भाई साहब, मतलब भाई दिल आ जाएगा यार इसके ऊपर सच में यार, कितनी प्यारी लग रही है, ऐसा लग रहा है कोई रियल कार खड़ी है यार <laughs> सच में यार। ओ भाई साहब अब तुम देखो 360 डिग्री स्पिन करके दिखाएगी ये गाड़ी। ओ my God guys 360 degree घूम रही है, वाह। ओ भाई साहब भाई हेडलाइट देखी इसकी, हेडलाइट एकदम ओरिजिनल की तरह चल रहे हैं। ओ भाई रे अंधेरे में, ओ माई
वाह यार, मतलब ऑसम थी भाई, कतई जहर यार, बवाल। और ये देख रहे हो मतलब तुम इसका यार एक बार ना इसका लुक देखो यार, एक एक चीज के ऊपर काम करके ग्रिल देखो, इसका बोनट देखो, ये वाला सेक्शन देखो भाई, एकदम सही में इन्होंने असली वाला लुक दिया जिससे कि मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई। ये शीशे वगैरह भी इसके मुझे बहुत अच्छे लगे। तो भाई ये सच में ये वाला मॉडल मुझे बहुत प्यारा लगा। तो भाई ये Rc Car मुझे हमेशा भाती हैं और Rc Cars मेरी फेवरेट भी हैं। तो अगर आप लोगों को भी भाई ये Rc Car बहुत ज़्यादा पसंद आई हो तो आप जो अपने नाम के आगे वाव लगा देना और उसके आगे अपना एड्रेस जरूर लिखना और ये जरूर लिखना Rc Car, ताकि मैं आपको जो इसको गिव अवे कर सकूं। और अगर आपने आज से पहले भी भाई ऐसी Rc Car चलाई हैं तो भाई लाइक जरूर करना, ताकि मुझे भी पता चले कि आप लोगों ने ऑलरेडी ऐसी काफ़ी चला रखे हैं, ताकि मैं आगे भी आपके लिए और अच्छी अच्छी ला सकूं। तो इसको रखते हैं इसकी जगह पर। तो भाई अगर आप लोगों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अगर इस वीडियो पर भाई 200 से ज्यादा लाइक्स आते हैं तो जितना भी भाई आप ये देख रहे हो हमारा आज का कलेक्शन है सब का सब आपको गिव अवे कर दिया जाएगा। तो अब बारी आती है उन 10 लोगों की जिन्होंने बहुत ज्यादा अच्छे कमेंट करे थे और उनको रैंडमली पिक करा गया है। तो भाई उनमें से 10 लोग पिक करे गए हैं, तो चलो अब उनको जो है शाउट आउट दे देते हैं। तो ये है वो 10 नाम: आदित्य, आयुष, सरिता शेखर, नरेश, सोनू कुमार, महेंद्र सिंह, अर्चना सेंगर, नेहा कोहली, अतुल जाटव, सौरभ यादव। तो भाई साहब इन 10 के 10 लोगों को भाई बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने बहुत ही ज्यादा अच्छा प्यार दिया और आपने बहुत अच्छे कमेंट्स किए। तो भाई अगर आप लोग भी काफी ज्यादा अच्छे कमेंट्स करते हो या आप भी बहुत ज्यादा वीडियो को लाइक करते हो तो भाई आप लोगों को भी जो है आप में से 10 लोगों को चुना जाएगा और उन 10 में से किसी एक को मिलेगा भाई ये सारा का सारा गिव अवे। भाई मैं आप लोगों को बता दूंगा अगली वाली वीडियो इससे भी बहुत ही ज्यादा कमाल की होने वाली है, क्योंकि मैं उसके अंदर आपके लिए बहुत ज्यादा आरसी टॉयज लेकर के आने वाला हूं। तो अगर आप लोग तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल के सब्सक्राइब और बाजू में बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली जितनी हमारे लेटेस्ट वीडियोस हैं आप लोग सबसे पहले देख पाए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।